बिना किसी को दिखाए, बिना किसी से जाने, बिना किसी से पूछे कैसे आप जान सकते हैं कि कुंडली में आपको गुरु ग्रह यानी कि भगवान बृहस्पति शुभ प्रभाव को दे रहे हैं या फिर अशुभ प्रभाव। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे यदि आपकी कुंडली में गुरु ग्रह मजबूत होगा यानी कि भगवान बृहस्पति मजबूत अवस्था में होंगे तब कौन कौन से फल आपको प्राप्त होंगे या कौन से शुभ लक्षण आपको दिखने लगेंगे, और यदि अशुभ स्थिति में होंगे तब किस प्रकार का आपको अपने कुंडली में असर दिखाई देने लगेगा, आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिलने लगेंगे, क्या-क्या आपके साथ अशुभता ऐसी है जो होने लगती है और आप समझ सकते हैं कि कुंडली में गुरु ग्रह बहुत ही बुरी स्थिति में है, को प्रभाव को दे रहा है। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी को उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। यदि आपके कुंडली में बृहस्पति ग्रह नीच अवस्था में होंगे या अशुभ प्रभावों को देने वाले होंगे तब ऐसे में व्यक्ति झूठ बोलने लगता है। झूठ बोलने के साथ ही वह हर किसी को अपमानित करने लगता है। यदि आपकी कुंडली में गुरु ग्रह अशुभ होंगे या कमजोर पड़े होंगे तब ऐसे में आपका सोना चोरी हो जाता है या फिर बार-बार खो जाता है। शिक्षा बीच में ही रुक जाती है, आंखों में तकलीफ होने लगती है, मशीन जो घर में आप रखते हैं रोजमर्रा के इस्तेमाल के लिए उसमें बार-बार खराबी आने लगती है, मकान मरम्मत बार-बार कराने लगती है, कुछ न कुछ आपके मकान में घर में खराबी आने लगती है, सांस या फेफड़े से जुड़ी हुई बीमारियां होने लगती हैं, गले में इसके साथ ही दर्द भी आप महसूस करने लगते हैं, अनावश्यक रूप से शत्रु आपके खड़े हो जाते हैं और छुप कर आप पर वार करते हैं। इसके अलावा आपके बाल भी उड़ने लगते हैं, आवश्यकता से अधिक बाल झड़ने लगते हैं। एक समय ऐसा होता है जब व्यक्ति अपने आप को गंजेपन जैसा महसूस करता है। अक्सर आपको सांप दिखाई देने लगते हैं और आपके साथ धोखाधड़ी जबरदस्त तरीके से होती है, आपको पता भी नहीं चल पाता है। जो आपके अपने दिखाई देते हैं वही आपके साथ धोखा बड़ा से बड़ा करते हैं। ये बहुत ही कॉमन सा और सरल तरीके से आप समझ सकते हैं कि आपकी कुंडली में गुरु ग्रह बहुत ही खराब स्थिति में है। अब हम जानते हैं गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए आप कौन-कौन से बहुत ही सरल सरल से उपाय कर सकते हैं जिनसे कुंडली में गुरु ग्रह मजबूत हो जाते हैं और यह सभी प्रकार की अशुभता तो खत्म होती है, साथ ही साथ इस उपाय से आपका भाग्योदय भी होता है। जीवन चमत्कार की तरह आपको दिखने लगता है, हर जगह तरक्की ही तरक्की होती है, पदोन्नति होती है और सभी जगह मान सम्मान की प्राप्ति होती है। कुंडली में यदि गुरु ग्रह यानी कि बृहस्पति ग्रह यदि कमज़ोर पड़ने लगे तो समझ ले आपके हर प्रकार के सुखों में कमी आने लगती है। व्यक्ति जो है वह तामसिक प्रवृत्ति का हो जाता है। इसके साथ ही उसकी जितनी भी इच्छाएँ हैं वह अधूरी रह जाती हैं। करियर, कारोबार, इस प्रकार की जो भी उन्नति प्रगति करने वाली चीज़ें होती हैं उन सभी में अल्प विराम का चिन्ह लग जाता है। यदि आप अपने सुखी वैवाहिक जीवन की कल्पना करते हैं तब आपकी कुंडली में गुरु ग्रह का मजबूत होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारी कुंडली में विवाह का जो कारक ग्रह माना जाता है वह भगवान बृहस्पति माने जाते हैं। यदि कुंडली में गुरु ग्रह कमजोर होने लगता है, शादी और विवाह में बाधा आने लगती है। तमाम प्रकार की कोशिश करने के बाद भी विवाह नहीं हो पाता है। विद्या प्राप्ति में बहुत ज़्यादा रुकावटें आती हैं और विद्या प्राप्ति तो कई बार पूर्ण भी नहीं हो पाती है। संतान बात नहीं मानने वाली होती है और इसके साथ ही आपका पतन आरंभ हो जाता है। बहुत सारे ऐसे कुप्रभाव हैं जो गुरु ग्रह के कमजोर होने से व्यक्ति को झेलने पड़ते हैं। आपके चेहरे पर अलग सा एक आकर्षक व्यक्तित्व दिखाई नहीं देने लगेगा। ऐसा लगेगा कि सब कुछ होते हुए भी आपके पास कुछ भी नहीं है। हमेशा आप अपने आप को मायूस महसूस करेंगे, अकेलापन महसूस करेंगे। ये सभी चीज़ें गुरु ग्रह के कमज़ोर होने की वजह से होती हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बहुत ही सरल सरल से ऐसे उपाय जिन्हें करके आप अपनी कुंडली के गुरु ग्रह को मजबूत कर सकते हैं और हर प्रकार की इच्छाओं को पूर्ण कर सकते हैं। यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति ग्रह मजबूत होगा, यकीन मानिए आपके जीवन में सफलताएं आपके कदम को चूमने वाली होती हैं। हर कोई आपकी ओर खींचा चलाएगा। आपके चेहरे पर इतना तेज होता है, इतना आकर्षक व्यक्तित्व होता है कि लोग खुद ब खुद आपसे बातें करने को ललायित रहते हैं। आइए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे गुरु ग्रह को बहुत ही सरल और आसान तरीके से आप कैसे मजबूत बना सकते हैं।
वैसे तो बहुत अच्छा है कि पोखराज आप पहन सकते हैं, लेकिन पोखराज जो असली पोखराज होता है वो इतना महंगा होता है कि उसे पहनना हर किसी के लिए संभव नहीं है। ऐसे में आप कुछ अन्य उपाय को कर सकते हैं जो पोखराज से भी कई गुना ज़्यादा प्रभावशाली है। आप इसके लिए अपने हाथों में केले की जड़ को भी बांध सकते हैं पीले रंग के धागे में।
हर गुरुवार को पीली चीज़ों का दान करना चाहिए। आप इस दिन बेसन, चने की दाल, केले, इन चीज़ों का दान कर सकते हैं, खासकर मंदिर में। पीले वस्त्र का दान करना भी आपको बहुत अधिक फल देने वाला होता है। गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए अधिक से अधिक आप पीले वस्त्रों का प्रयोग करें। ऐसा करने से कुंडली में गुरु ग्रह की स्थिति धीरे धीरे ठीक होने लगती है। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा विशेष रूप से करें और प्रसाद में पीली चीज़ों का भोग लगाएं। आप चाहे तो बेसन के लड्डू का भोग लगा सकते हैं, केले का भोग लगा सकते हैं या फिर इस प्रकार की बूंदी की जो लड्डू होती है पीले रंग की, उनका भी भोग लगा सकते हैं। यदि कुंडली में गुरु ग्रह अशुभ प्रभाव को दे रहा है या फिर कमजोर पड़ रहा है, तब प्रतिदिन पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाना चाहिए और अपना आचरण शुद्ध रखना चाहिए। आपके जो गुरु हैं उनकी सदैव इज्जत करनी चाहिए, मान देना चाहिए। ऐसा करने से भी गुरु ग्रह शुभ प्रभाव को देते हैं। यदि गुरु ग्रह खराब हो तब ऐसे में आपको अपने पिता, दादा और गुरु का सम्मान करना चाहिए, उनके चरण स्पर्श करना चाहिए। गुरुवार के दिन पीली वस्तुओं का अत्यधिक सेवन करना चाहिए। पीली चूड़ियों का दान महिलाओं को विशेष लाभ को देने वाला होता है। घर के ईशान कोण में भगवान बृहस्पति देव की एक फोटो या फिर प्रतिमा को जरूर रखना चाहिए और उन्हें हल्दी की गांठ समर्पित करनी चाहिए। इसके अलावा ईशान कोण में एक पीले रंग के कपड़े में पांच हल्दी की गांठ को बांध करके सदैव वहां पर टांग देना चाहिए या फिर वहां पर छुपा कर रख देना चाहिए। ऐसा करने से भी गुरु ग्रह मजबूत होते हैं। देखिए, हमारे घर का जो ईशान कोण होता है वह भगवान बृहस्पति को ही समर्पित किया गया है। ईशान कोण गुरु ग्रह के लिए खास तौर पे माना जाता है, इसलिए ईशान कोण में गुरु ग्रह से संबंधित चीज़ों को रखने से आपको बहुत अधिक फल मिलता है। आप गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए शिवलिंग पर चने की दाल को अर्पण करें। ऐसा करने से भी गुरु ग्रह मजबूत होता है। अपने मस्तक पर हल्दी या केसर का तिलक लगाएं। प्रतिदिन अपनी नाभि में केसर या हल्दी से आपको टीका लगाना है। ऐसा करने से भी कुंडली में गुरु ग्रह का प्रभाव बहुत ही तेज होता है। इससे आपकी सुंदरता भी बढ़ती है, मुख पर आकर्षक व्यक्तित्व आता है, आकर्षण आता है, हर कोई आपकी ओर खींचा चला आता है। आप यदि यह उपाय करते हैं तो इससे आपकी बोली में भी मधुरता आती है, लोग आपकी बात को सुनना पसंद करते हैं, करियर के ऊंचे से ऊंचे मुकाम को आप हासिल कर पाते हैं। प्रत्येक दिन भगवान सूर्य को जो जल अर्पण करें उसमें थोड़ी सी हल्दी डालकर और उस जल को भगवान सूर्यदेव को अर्पण करें। जल अर्पण करने के पश्चात लोटे के किनारे में जो हल्दी थोड़ी सी लगी रह जाती है, जल अर्पण करने के पश्चात उसको हाथों में लेकर के टीका लगाएं। ऐसा करने से कुंडली में गुरु ग्रह भी मजबूत होता है और भगवान सूर्य यानी कि नारायण का भी प्रभाव बढ़ता है। ऐसा करने से आपको भगवान बृहस्पति और भगवान नारायण दोनों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कुंडली में ये दोनों ग्रह यदि मजबूत हो जाएं तो यकीन मानिए असंभव से लगने वाले कार्य भी संभव होने लगते हैं।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होंगी। ऐसी और जानकारियों के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।